सजीवों के लक्षण के अंतर्गत अगला टॉपिक उपापचय मेटाबॉलिज्म है। सभी जीवों में स्वयं का जीवन चलाने के लिए योग्यता होती है तथा जीवन के भरण पोषण के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ऊर्जा जीव के कार्य करने, उसमें परिवर्तन लाने अर्थात वृद्धि, गति तथा अन्य क्रियाओं में प्रयोग होती हैं। यह ऊर्जा कोशिकाओं में होने वाली विभिन्न रासायनिक क्रियाओं से प्राप्त होती है। अब देखिए तो उपापचय है। उपापचय भी क्या है? एक लक्षण है सजीवों, क्योंकि जितने भी जीवधारी हैं तो सबको अपना जीवन चलाने के लिए, अपने जैविक, अपने शरीर की समस्त जैविक क्रियाओं को करने के लिए एनर्जी चाहिए और उस एनर्जी को पाने के लिए भी कुछ न कुछ क्रियाएँ करनी पड़ती हैं। तो उस एनर्जी के प्राप्ति के लिए वो क्या करता है? कुछ न कुछ भोजन के रूप में लेता है और फिर उस भोजन का उसके शरीर में क्या होता है? पाचन होता है। पाचन से फिर वो पोषक तत्व प्राप्त करता है और उससे फिर उसके शरीर की क्या होती है? वृद्धि होती है, ग्रोथ होती है। वह किसी भी कार्य को करता है, एक जगह से हिलता डुलता है। तो इस तरह से भोजन से प्राप्त जो भी पोषक तत्व हैं, जो उसके शरीर के पोषण में, वृद्धि में, गति करने में कार्य करते हैं, तो यह प्रक्रिया किसके अंतर्गत आता है? उपापचय के। तो अगर कोई भी जीवधारी उपापचय की प्रक्रिया ना करे तो वह किसी भी कार्य को करने में सक्षम नहीं होगा, उसे एनर्जी नहीं मिलेगी। जीवों के शरीर में ऊर्जा को ग्रहण कर उसका उपयोग करने की क्षमता उपापचय। देखिए, इसी के आधार पर डिफिनीशन दिया गया है कि जीवों के शरीर में ऊर्जा को ग्रहण कर, जीवों के शरीर में ऊर्जा जो उत्पन्न होती है उपापचय क्रिया के द्वारा, तो उस ऊर्जा को ग्रहण कर उसका उपयोग करने की जो भी क्षमता है उसे क्या कहते हैं? उपापचय कहते हैं। अब देखिए, उपापचय जो है वह दो प्रकार की होती है। उपापचय की क्रिया है वो दो प्रकार की होती है। एक होती है उपचय एनाबॉलिज्म और एक होती है अपचय कैटाबॉलिज्म। अब देखिए, पहली क्रिया है उपचय एनाबॉलिज्म। देखिए, तो जो उपचय की क्रिया है एक संश्लेषणात्मक क्रिया है जिसमें सरल अणुओं से जटिल अणुओं या जटिल पदार्थों का निर्माण होता है। संश्लेषणात्मक, संश्लेषण से मतलब होता है कि किसी चीज़ के बनने से, सिंथेसिस से। तो उपचय में क्या होता है? उपचय क्रिया में क्या होता है कि छोटे छोटे सरल अणु मिल करके क्या करते हैं, एक रासायनिक क्रिया के द्वारा क्या करते हैं, जटिल अणु में परिवर्तित होते हैं, बड़े अणु में परिवर्तित होते हैं।
इसको हम उदाहरण के माध्यम से समझ सकते हैं, जैसे प्रकाश संश्लेषण है। तो देखिए, पौधे जो क्या करते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। अब देखिए, प्रकाश संश्लेषण क्या होता है कि वो क्या करते हैं, वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड, मृदा से जल, मृदा से खनिज पोषक तत्व और सूर्य के प्रकाश को लेकर के उनमें क्या होता है, क्लोरोफिल होता है। तो इतने सारे पदार्थों को मिला करके क्या करते हैं, रासायनिक क्रिया करते हैं, जिस रासायनिक क्रिया को हम प्रकाश संश्लेषण की क्रिया कहते हैं। और उसके पश्चात किसका निर्माण होता है, ग्लूकोज का, कार्बोहाइड्रेट का निर्माण होता है। ठीक है, किसका निर्माण होता है, कार्बोहाइड्रेट का निर्माण होता है। C six H twelve O six, इसका रिएक्शन भी दिया गया। C six six C O two, twelve H two O, sunlight, chlorophyll. तो इसके सारे पदार्थों के मिलने से फिर क्या बनता है, जटिल अणु का निर्माण होता है। अब है अपचय, कैटाबोलिज्म। देखिए नाम से ही स्पष्ट है कि यह एक विघटनकारी प्रक्रिया है। इसमें जीवन जटिल अणु सरल अणुओं में टूटकर ऊर्जा प्रदान करता है। अब देखिए जो अपचय क्रिया है, कैटाबोलिज्म की क्रिया है, यह एक विघटनकारी प्रक्रिया, अर्थात यह इसमें विखंडन होता है। बड़े अणु किसमें, छोटे अणुओं में टूट जाते हैं और उनके टूटने से क्या होता है, ऊर्जा उत्पन्न होता है। जैसे उदाहरण के तौर पर श्वसन है, पाचन है। तो देखिए श्वसन प्रक्रिया में भी क्या होता है, सरल जटिल अणु सरल अणुओं में टूटते हैं। और पाचन क्रिया में जैसे हम समझ सकते हैं, जैसे मान लीजिए भोजन जो होता है वो ठोस रूप में जटिल होता है और उसको हम क्या करते हैं, जब ग्रहण करते हैं तो सबसे पहले अपने मुख्य गुहा में क्या करते हैं, उसको खूब चबाते हैं। जैसे जितना चबाते हैं उसमें उतना लार स्राव मिलता है। कि जो भी छोटे छोटे जो भी जटिल अणु होते हैं वो छोटे छोटे अणुओं में क्या होते हैं, एंजाइम्स के प्रेजेंस में टूटते हैं और धीरे धीरे क्या होते हैं, उनका पाचन होता है, जिससे एनर्जी निकलती है और उस एनर्जी का उपयोग जीव जंतु क्या करते हैं, अपने शरीर की गतिविधियों में करते हैं। अगला टॉपिक है आपका पोषण, न्यूट्रिशन। सभी जीव शरीर में होने वाली सभी उपापचयी क्रियाओं का वृद्धि, जनन तथा टूट फूट की मरम्मत पोषण द्वारा होता है। अब देखिए पोषण, तो पोषण जो है उसके अंतर्गत जैसे शरीर की क्रियाओं क्रियाओं शरीर की वृद्धि, जनन तथा जो भी टूट फूट होता है, अर्थात जो भी चोट लगता है या घा, घा जो भी कोशिकाएं क्षतिग्रस्त होती हैं, तो वहाँ पुनः कोशिकाओं के क्या होते हैं, पुनर्जनन करने के लिए, वहाँ के पहले जैसे उस घाव को भरने के लिए क्या होता है कि पोषण की आवश्यकता होती है। इसलिए देखिए तबीयत भी खराब होता है या कोई भी घाव होता है या चोट होता है तो ऐसे में क्या होता है, खान पान के ध्यान रखने की बात कही जाती है डॉक्टर द्वारा या ऐसे भी। तो ये क्या है, खान पान क्या है, हमारा जो भोजन क्या है वो पोषण, अर्थात क्या कर, पोषण का डिफिनीशन क्या होता है, भोजन से पोषक तत्व प्राप्त करना। भोजन से पोषक तत्व प्राप्त करने की जो प्रक्रिया उसी को पोषण कहा गया है। तो उस पोषण, यह जो पोषण है ये भी क्या होता है, सभी जीवधारियों के अलग अलग तौर तरीकों, क्योंकि सभी जीवधारी एक जैसे पोषण प्राप्त नहीं करते, उनके अलग अलग अपने खाने की अलग अलग क्या होते हैं, प्रक्रियाएँ होती हैं, अलग अलग तरह से क्या करते हैं वो भोजन ग्रहण करते हैं, अलग अलग तरह से क्या होते हैं उनमें प्रक्रियाएँ पाई जाती हैं। इसके आधार पर पोषण को दो भागों में बांटा गया है, एक है स्वपोषी ऑटोट्रॉपिक और एक है परपोषी। देखिए स्वपोषी तो स्वपोषी तो इससे नाम से यह स्पष्ट है कि ऐसे इसके अंतर्गत ऐसे जीव आते हैं जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, जैसे इसके अंतर्गत सभी हरे पौधे आ जाएंगे। अभी ऊपर बताया गया है उप उपचय में प्रकाश संश्लेषण, तो प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया करके पौधे क्या करते हैं, अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। अगला है परपोषी। अब देखिए परपोषी अर्थात दूसरों के ऊपर भोजन के लिए आश्रित होने वाले जीव क्या कहलाते हैं, परपोषी कहलाते हैं। जैसे सभी जंतु आ जाएंगे, जानवर आ जाएंगे। अगला टॉपिक है आपका, अगला लक्षण है श्वसन, रेस्पायरेशन। जीवों की विभिन्न कार्य करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है जो कार्बोहाइड्रेट तथा वसा के ऑक्सीकरण से प्राप्त होती है। इस क्रिया को कोशिका में स्थित कार्बोहाइड्रेट, वसा आदि का ऑक्सीकरण होता है तथा ऊर्जा मुक्त। अब देखिए श्वसन क्या है हमारे लिए अति आवश्यक है, क्योंकि श्वसन प्रक्रिया ना हो तो शरीर में जो भी हम भोजन लेते हैं उनसे जो भी पोषक तत्व हमें प्राप्त होता है, चाहे प्रोटीन हो, चाहे कार्बोहाइड्रेट हो, चाहे वसा हो, उसका क्या होगा, ऑक्सीकरण नहीं होगा। और जब ऑक्सीकरण नहीं होगा तो उससे एनर्जी नहीं प्राप्त होगी। तो इस क्रिया को करने के लिए श्वसन प्रक्रिया आवश्यक है, जिसके तहत ऊर्जा प्राप्त होता है। अब देखिए श्वसन की जो क्रिया है वो भी दो प्रकार की होती है, किसके, ऑक्सीजन की उपस्थिति और अनुपस्थिति के आधार पर। तो देखिए पहला है ऑक्सीकारी एरोबिक, दूसरा है अनाक्सीकारी या एनएरोबिक। तो ऑक्सीकारी ऐसे जीव हैं जो श्वसन किसके प्रेजेंस में करते हैं, ऑक्सीजन के प्रेजेंस, अर्थात ऑक्सीजन की उपस्थिति में जो जीव श्वसन करते हैं उन्हें हम ऑक्सीकारी जीव कहते हैं, एरोबिक। और ऐसे जीव जो ऑक्सीजन के एब्सेंट में करते हैं, अर्थात ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में करते हैं, उन्हें हम अनाक्सीकारी एनएरोबिक कहते हैं। अब अगला है लक्षण आपका उत्सर्जन।
अगला है आपका उत्सर्जन, एक्सक्रीशन। अब देखिए, जो भी जीवधारी हैं तो जो कुछ भी खाते पीते हैं तो वो पूरी तरह से नहीं पचता, उसका कुछ न कुछ वेस्ट बच जाता है, जो शरीर में अगर रुके तो वो शरीर के लिए हानिकारक होता है। तो उस हानिकारक पदार्थ को शरीर से बाहर निकालना क्या कहलाता है? तो उत्सर्जन क्रिया कहलाता है। तो उत्सर्जन भी सजीवों के लिए आवश्यक है, क्योंकि हर एक चीज़ को हम शरीर में रोक कर नहीं रख सकते, वो हमारे शरीर के लिए हानिकारक हो सकता है। अगला है आपका गमन, लोकोमोशन। देखिए गतिशीलता, गमन अर्थात एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने की क्रिया। अब जीवों के द्वारा।